ये देखिए गाइस, हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं चावल के आटे से कचरियाँ। देखिए चावल की हमने कचरी बताई हुई थी बिना फ्लेवर की, अब हम बनाने जा रहे हैं फ्लेवर वाले। तो देखिए दो टमाटर हमने ले लिए थे जिनको हम ग्राइंडर में डाल करके बिल्कुल बिल्कुल महीन ग्राइंड करेंगे, ठीक है। तो इसका हमें बिल्कुल महीन पेस्ट चाहिए ग्राइंड करते समय। अगर आप चावल की कचरी, मतलब आटा नहीं है आपके पास, आप चावल की कचरी ही बनाना चाहते हैं तो जैसे हमने चावल की कचरी बनाना बताया था बस वैसे ही बनाएं, लेकिन इतना जिस समय आप चावल पकाते हैं उस समय ये ग्राइंड किया हुआ पेस्ट आप डाल दीजिए चावल की कचरी चावल में, तो वो भी पक जाएगा अच्छे से, फिर वो भी फ्लेवर वाली बन जाएंगे। और अगर आटा है तो आप आटा यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए हमारे यहाँ लाइट चली गई थी, इस वजह से हमें चॉपर में हमें टमाटर को चॉप करना पड़ा बारीक, तो हमने चॉप कर लिया है। और अब इसको हम डालेंगे इसमें अपना चलनी में और इसको हम स्पून की सहायता से छान लेंगे। देखिए अगर आपने ग्राइंडर में ग्राइंड किया होता तो आपको छानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मगर अगर आपने चॉपर में किया है तो इसको छानने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि कोई बड़ी अगर गांठ रह जाती है तो कचरी बनाने में दिक्कत करेगी। तो ये देखिए जो पेस्ट बचा है इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको हम यूज़ कर सकते हैं सब्जी की ग्रेवी वगैरह बनाने में, क्योंकि ये अभी इसमें काफ़ी फ्लेवर है चॉपर में चॉप करने की वजह से। तो ये देखिए हमने अपना जो पेस्ट छाना हुआ रखा था तो ये ले लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक कटोरी आटा चावल का, तो इसको हम फेंट लेंगे। पहले टमाटर के ही पेस्ट में फेंटना है, उसके बाद हम एक्स्ट्रा पानी ऐड करेंगे बाद में। तो ये देख सकते हैं फेंट लेंगे अच्छे से। और अब हम इसमें यूज़ करेंगे एक कटोरी पानी। एकदम से पानी नहीं ऐड करेंगे, एक कटोरी ऐड करेंगे, क्योंकि एकदम से पानी ऐड करने से ऐसा हो सकता है कि कहीं ज़्यादा पानी ऐड ऐड हो जाएगा तब भी नहीं सही है। तो देखिए एक कटोरी पानी हमने ऐड कर दिया है। गाइस टमाटर के फ्लेवर की ना कचरियाँ बहुत अच्छी लगती हैं। तो ये देखिए अच्छे से फेंट लिया है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी की है। अब हम धनिया इसमें ऐड करेंगे। एक बात और गाइस, आप लोगों को ये चीज़ें याद रखनी है कि धनिया की सिर्फ पत्तियां ही पत्तियां लेनी है, डंठल बिल्कुल नहीं लेना है। अगर डंठल लेंगे तो कचरी बनाते समय दिक्कत करेगा। तो ये देखिए अजवाइन डाल दी थी हमने एक स्पून, और ऐड कर दिया है नमक स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा कम ही नमक ऐड करेंगे क्योंकि कचरी जब हमारी सूख जाएगी तो उसमें नमक का फ्लेवर ज़्यादा हो जाता है, इस वजह से। तो देख सकते हैं किस तरह से है। हमने इसको दस मिनट के लिए रख दिया था तो ये थोड़ा सा थिक हो गया था, इसमें डाल दिया थोड़ा सा पानी। तो अब इसको हमें क्या करना है, थोड़ा सा पकाना है। तो ये देखिए इस तरह से चलाते हुए हम इसको पका लेंगे।
ठीक है, थोड़ा सा ही पकाना है, जैसे कि एक नॉर्मल जैसे हलवा बनता है उसी तरह से हमें पकाना है इसको बराबर चलाते हुए। तो देख लीजिए इसमें हमने दो स्पून डाल दिया है ऑयल, और ऑयल डालने के बाद में हम इसे पका लेंगे अच्छे से, जैसे कि नॉर्मल हलवा होता है, हलवा की कंसिस्टेंसी होती है, बस उसी तरह से हमको इसे पका लेना है। तो ये देख सकते हैं गाइस, गाढ़ा होने लगा है, इसको हम पका रहे हैं तो ये गाढ़ा होने लगा है। और अब हम इसे ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे जब तक ये हलवा की कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता, तब तक हमें इसे पकाना है। तो लगभग लगभग दो पाँच मिनट इसको पकाने में नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट में ये पक कर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा गाढ़ा होने लगा है, चाव पेस्ट जो बनाया था तो अच्छे से पेस्ट बन चुका है। तो इसको क्या करेंगे, अब देख सकते हैं गाइस ये कचरियाँ बनाने के लिए तैयार है पेस्ट। तो इसको हम थोड़ा सा करेंगे ठंडा और गैस करेंगे बंद। तो ये देख सकते हैं हमने ले ली है एक पॉलीथीन जिससे कि हम कचरियाँ बनाएंगे अपनी। देखिए आप हाथे वगैरह से बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, या फिर पूड़ी छानने वाली जो छेद वाली चलनी होती है उससे भी बना सकते हैं छन्नी। तो देख लीजिए हम इसका ऊपर का पार्ट निकाल दिया है और नीचे का भी पार्ट निकाल दिया। देखिए जो हाथा होता है या फिर पूड़ी निकालने वाली छेद वाली छलनी हो चलनी हो छन्नी होती है, तो उससे हमें दो लोगों को लगता है, हाथा है दो लोगों को लगता है पकड़ने में, मगर ये आराम से एक ही लोग बना सकते हैं इससे। तो देखिए हमने थोड़ा सा डाल दिया है सोडा, थोड़ा सा सोडा डाल दिया है। तो इसको हम मिला लेंगे, क्योंकि सोडा डालने से अच्छी सी फूल कर आती हैं कचरियाँ। तो सोडा चावल के आटे की हम बना रहे हैं, अगर चावल की हम बनाते हैं तो उसमें चाहे सोडा डालने की ज़रूरत नहीं होती है, मगर ये हम आटे की बना रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा सोडा डालेंगे। और ये देखिए दो पिंच के करीब हमने सोडा ऐड किया था। अब ये देखिए अपनी हम इस थैली में जो ये बैटर है इसको भर देंगे पूरा। आप उतना ही भरें जितना आप होल्ड कर सकें, इसको अच्छे से बना सकें। तो ये देख सकते हैं इस तरह से करते हुए हम पूरा का पूरा बैटर भर लेंगे और इसको हम बनाएंगे चलकर। तो ये देखिए अपना जिस तरह से उस दिन बनाई थी उसी तरह से हमें इसे बना लेना है। इसे चलाते हुए कोई ज़रूरी नहीं है कि ये कैसी बन रही है, क्योंकि ये तो बाद में टूट ही जानी है, इसको टूट जाता है उठाते हुए। तो देख लीजिए ऐसी बनी हुई हैं। और ये भून, जब भून कर खाएंगे ना, बहुत टेस्टी लगती हैं कचरियाँ। तो एक बात गाइस और हम आप लोगों को बताएंगे कि ये देखिए, ये उसी दिन की दूस शाम की है, तो देख सकते हैं इनका कलर कितना अच्छा लग रहा है, कितना प्यारा लग रहा है कलर। तो एक बात और गाइस, हम इसमें भूनना नहीं दिखा रहे हैं। तो चावल की कचरी और ये टमाटर वाले चावल की कचरी, ये सब हम एक साथ आपको भून कर दिखा देंगे, जो कि आपके पास मंडे को ये रेसिपी आ जाएगी आपको भून के दिखाने वाली, क्योंकि अभी अच्छे से सूखी नहीं है। और जितनी अच्छी कचरी सूखती हैं उतनी ही अच्छी फूल कर आती हैं। तो आप लोग प्लीज़ बताइएगा कि हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय।